तमिलनाडू बहुत तेजी से रेगिस्तान बनता जा रहा है। जाएगा। मेरे ख्याल से और तेजी से ऐसा होगा। जब तक कि कोई प्रबल कोशिश ना की जाए। जिस जमीन ने हजारों सालों से हमें पाला है, उसके साथ हमने एक पीडी में ऐसा कर दिया। ये कोई मजाक नहीं है। ये विपत्ती का आवान है। ऐसा लगता है मानो हम इस धर्ती की आखरी पीडी की तरह जी रहें, जो बहुत दुख़त है। अगली पीडी, हमारे बच्चे, हमें बहुत घ्रिणा के साथ देखेंगे। यह भूमी जो कभी बहुत उपजाओ थी, इसकी दुर्दशा को देखकर सद्गुरू ने प्रोजेक्ट ग्रीन हैंड शुरू किया। तमिल नाडू की हर्याली को 33 प्रतिशत तक बढ़ाने के लिए 11 करोड 40 लाख पेड लगाने की योजना है। पर्यावरण का यह मुद्दा जो बहुत जादा महत्व नहीं रखता था, अब एक जोरदार जन आंदोलन में बदल गया है। हर उम्र और तपके के लोग, शरीर व दिलो दिमाग से इस आंदोलन से जुड़ गए हैं। इस पर योजना ने तीन मुख्य रूपों में समुदाय को अपने साथ जोड़ा है। Trees for All योजना के अंतरगत, वॉलिंटियर राज्य भर में पौधों को बाट रहे हैं। पिछले 10 सालों में 450 नरसरियों में 2 करोड से जाधा पौधे उगाए गए और उन्हें पूरे तमिलनाडू और पौंडी चेरी में लगाया गया है। Trees for Life योजना के अंतरगत, किसानों को आर्थिक लाप पहुचाने और परियावरन को बहतर बनाने के लिए पौधे लगाये जाते हैं। अब तक लगभग 15 लाख पौधे खेतों में लगाये गए हैं। Green School आंदोलन में स्कूली बच्चे पौधे लगाते हैं। लगभग 1900 स्कूलों के 10 लाख बच्चों द्वारा करीब 33 लाख पौधे उगाये जा चुके हैं। प्रोजेक्ट Green Hands को कई पुरसकार मिल चुके हैं, जिन में भारत का सर्वोच इंद्रा गांधी परियावरन पुरसकार भी शामिल है। इसके अलावा इसे शिकागो के Beyond Sports Summit में Sport for the Environment पुरसकार और तमिलनाडू राज्य सरकार का परियावरन पुरसकार भी मिल चुका है। प्रोजेक्ट Green Hands के अंतरगत 3 करोड से जाधा पौधे लगाये जा चुके हैं। हम अगली पीडी के लिए किस तरह का जीवन बनाते हैं? ये इस पर निर्भर करता है कि हम इस धर्दी की तरफ कितना ध्यान देते हैं। आपके जीवन के हर पल में पेड जो छोड़ते हैं उसे हम सास में अंदर लेते हैं। हम जो सांस छोड़ते हैं, उसे वो अंदर लेते हैं, ये एक स्थाई लेंदेन है, ये एक स्थाई साजेदारी है, ये एक स्थाई संबंध है.